Hello everyone, welcome back. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे ब्रेकआउट स्टॉक के बारे में और एक छोटा सा जो स्टॉक है काफ़ी अभी चर्चा में है वो है suzlon, क्योंकि वो रैली दे चुका है, सिक्स से लेके ट्वेंटी नाइन तक आ चुका है। अब इसको आगे हमें कैसे ट्रेड करना है वो हम देख लेते हैं और बाकी जो स्टॉक है वो नॉर्मल है, जिसको हम ज़्यादा ट्रेड करते हैं उसको हम यहाँ पे कवर करेंगे क्योंकि उसमें हमें ब्रेकआउट देखने को मिला है या तो ब्रेकआउट यहाँ पे होने वाला है। दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करना, वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर जरूर करना। तो पहला स्टॉक है यहाँ पे bajaj finance. काफ़ी टाइम से हम यहाँ पे इसको वेट कर रहे थे कि ये अगर वापस सेवेंटी नाइन एटी को ब्रेक करता है तो एक अच्छा खासा शॉर्ट कवरिंग हमको देखने को मिल सकता है। ये जो लेवल था सेवेंटी नाइन एटी के आसपास था, यहाँ पे अटेम्प्ट किया, सेकंड अटेम्प्ट, थर्ड में प्रॉफिट बुकिंग आया, फोर्थ टाइम जो ये लास्ट में अटेम्प्ट हुआ था यहाँ पे फ्राइडे को काफ़ी अच्छा सा हमें एक मूव देखने को मिला था। मेरा भी इसमें काफ़ी अच्छा सा प्रॉफिट हुआ था क्योंकि मैं उसको ट्रेल कर रहा था एट थाउजेंड से लेके और मेरा जो टारगेट था एट वन एट थ्री था और आज हाई लगाया था एट वन नाइन टू। अब इसको आगे हम क्या करेंगे, अगर देखेंगे तो जो अभी वॉर के हिसाब से अगर डीप आता है और ये होल्ड कर जाता है यहाँ पे एट थाउजेंड फिफ्टी के ऊपर तो आप इसको बाय करके रख सकते हो। इसका जो पहला सपोर्ट बनेगा वो एट ज़ीरो सेवन ज़ीरो से लेके एट ज़ीरो नाइन फाइव के बीच में रहता है। तो अगर बाय चांस वहाँ पे आपको मिलता है तो भी आप बाय कर सकते हो। आपका स्टॉप लॉस रहेगा सिक्सटी सेवेंटी पॉइंट पर आपका टारगेट यहाँ पे एटी थ्री थर्टी रहेगा पहला। उसके ऊपर ब्रेकआउट आता है तो eighty six seventy nine, eighty seven fifty seven and final हमारा टारगेट होना चाहिए नाइन थाउजेंड टू हंड्रेड, ये हमारा टारगेट होना चाहिए। तो अगर किसी को अगर बाय करना है तो bajaj finance काफ़ी अच्छा सा स्टॉक रहेगा। इसको अगर आप यहाँ पे वीकली भी देखते हो तो ये आपका वीकली चार्ट है जहाँ पे आपको ब्रेकआउट देखने को मिला है एट थाउजेंड फिफ्टी। उसकी वजह से मैं आपको बोल रहा हूँ एट थाउजेंड फिफ्टी एक सपोर्ट का काम करेगा, तो इसको आप बाय में रख सकते हो। तो जो ऑप्शन चेन है यहाँ पे bajaj finance का, उसमें आप देख सकते हो कि कल मैंने बताया था कि एट थाउजेंड का जो आ, कॉल है वहाँ पे ये ट्रैप हो सकते हैं। अभी भी यहाँ पे तीन लाख फोर्टी टू है, टोटल थे पाँच लाख के ऊपर, अब दो लाख वहाँ से एग्जिट हो चुके हैं, अभी भी साढ़े तीन लाख है। विद द होप के अगर मार्केट नीचे आया तो हमें एक मौका मिलेगा एग्जिट का। मार्केट कभी भी फंसे हुए को मौका नहीं देता है, वो हर बार ध्यान में रखना। तो स्टॉप लॉस अगर हिट होता है तो ले लेने का, एवरेज मत करना कोई भी में, ऐसा नहीं बजाज में कोई भी आपका ट्रेड हो एसएल हिट होता है एक बार लेके हट जाओ, वापस आपके ट्रेड में आता है फिर से एंटर करो, पर उसको एवरेज मत करो। तो यहाँ पे सिमिलर है एट थाउजेंड का, क्योंकि अगर यहाँ पे एट ज़ीरो नाइन ज़ीरो को ब्रेक नहीं करता है तो ये फर्दर इनको ट्रैप करेगा जब तक एटी थ्री हंड्रेड लेके जाएगा। आपका नेक्स्ट यहाँ पे जो हर्डल आएगा एटी टू हंड्रेड एंड एटी थ्री हंड्रेड है, तो उसके हिसाब से देखेंगे तो अभी शॉर्ट ट्रैप है। हमें यहाँ पे ज़्यादा ओ आई चाहिए एटी थ्री हंड्रेड पे, अगर यहाँ पे ज़्यादा बिल्डअप होता है तो हमारा शॉर्ट कवरिंग पक्का बनता है। नीचे में एट थाउजेंड सपोर्ट रहेगा। नेक्स्ट स्टॉक है हमारा dlf.
dlf को हम यहाँ पे देखेंगे तो दो तरीके से हमें दिखता है। मैं इसको पहले क्लियर कर देता हूँ। तो आप देखोगे यहाँ पे एक नीचे से जो मूव आया था ये आपका ब्रेकआउट लेवल था, ब्रेकआउट के बाद में कंसोलिडेशन। इस जगह पे जो फिबोनाची हमने लगाया वहाँ पे 38% को होल्ड करके यहाँ पे फिर से बाउंस दिया। ये थर्ड टाइम अटेम्प्ट था, वहाँ से एक फिर से क्विक डीप आया। और जब भी आप देखोगे मार्केट में कोई भी रैली आनी होती है, एक बार क्विक डीप आता है यहाँ पे वीक हैंड को निकालने के लिए, और उसके बाद में आपको यहाँ पे एक अच्छा सा मूव देखने को मिलता है, जैसे सिमिलर यहाँ पे है, यहाँ पे है, तो इस सिमिलर यहाँ पे भी है। तो आपको हम यहाँ पे जो ध्यान में रखना है वो रहेगा 539 लेवल। जब तक 539 को होल्ड करता है आप इसको बाय करके जा सकते हो। ऊपर के टारगेट के लिए हम जैसे हर बार फिबोनाची का यूज़ करते हैं तो हमें यहाँ पे फर्स्ट टारगेट आ रहा है हमारा 565, दूसरा आ रहा है 577। ये हमें एक एन पैटर्न का भी यहाँ पे इशारा कर रहा है। जो एन पैटर्न होगा यहीं से हमने स्टार्ट किया है, फॉल आया और फिर से हम ऊपर की साइड जा सकते हैं। तो इस आ, इस ट्रेड को आप लॉन्ग में रह सकते हो। dlf का अगर ऑप्शन चेन देखें, dlf में जो स्ट्राइक है अभी एट द मनी 550 है और हमारा स्टॉक भी उसी के आसपास चल रहा है। तो 550 में देखेंगे तो ये ओ आई जो सबसे ज़्यादा है वो है 22 लाख। और हमें यहाँ पे क्या नोटिस करना है कि हमारा यहाँ पे ओ आई होना चाहिए बिल्डअप 560 पे। 560 बिल्डअप होता है, यहाँ पे अनवाइंडिंग होता है, आपको एक क्विक अपमूव देखने को मिलेगा 560 575 तक के लिए। नेक्स्ट जो स्टॉक रहेगा हमारा bombay dyeing. bombay dyeing ये जो एक ट्रेंड लाइन नीचे से आ रहा है उसको हर बार यहाँ पे सपोर्ट लेकर बाउंस कर रहा है, इस बार भी दिया है। और यहाँ पे एक डब्ल्यू पैटर्न का आपको देखने को मिल रहा होगा। इस हिसाब से अगर आप देखते हो यहाँ पे तो आपको एक डब्ल्यू पैटर्न से यहाँ पे बनता हुआ दिखेगा। तो ये डब्ल्यू पैटर्न कंफर्मेशन कैसे होता है, यहाँ पे लोअर लो लग रहा है पर आपका जो आर एस आई है वो लोअर लो नहीं लग रहा है, एक कंफर्मेशन है तो आपको बाय करना है तो आप कर सकते हो। यहाँ पे 165 हमारा नेक्स्ट टारगेट रहेगा। आइडियल एंट्री होगा 146.60 के ऊपर। mahindra holidays, महिंद्रा's हॉलीडे यहाँ पे देखेंगे तो ये जो स्टार्ट हुआ था कंसोलिडेशन 25 अगस्त, यहाँ पे ऑलमोस्ट दो मंथ हो चुका है। अब यहाँ पे हमें सॉरी ऑलमोस्ट थर्टी डेज हो चुका है। तो हम यहाँ पे इसको ब्रेकआउट के लिए देखेंगे। एक ट्रायंगल सॉरी फॉलोइंग जो ट्रेंड लाइन आ रहा था उसके ऊपर ब्रेकआउट दिया हुआ है विद हायर वॉल्यूम दिया हुआ है। जो लास्ट टाइम यहाँ पे वॉल्यूम क्रिएट किया गया था सिमिलर यहाँ पे हमको भी देखने को मिल रहा है। आरएसआई का भी यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ है, तो लॉन्ग में आप बने रह सकते हो जब तक हम यहाँ पे ये ब्रेकआउट चैनल के ऊपर है। आइडियल एंट्री कोई भी रीजन से अगर नीचे मिलता है 420 425 के बीच में आप लॉन्ग कर सकते हो। नेक्स्ट जो था हमारा जो बात करना था suzlon. suzlon को हम यहाँ पे मंथली चार्ट देखेंगे।
तो मंथली चार्ट में अगर आप यहाँ पे नोटिस करते हो तो आपको ये फाइव के आसपास यहाँ पे जो टाइम स्पेंड किया था इसने, जब 2018 से लेके इसने ये टाइम स्पेंड किया है 2021, दो तीन साल यहाँ पे इसी के अंदर ये सस्टेन किया था। बाद में जो ब्रेकआउट आया हुआ है उसको रिटेस्ट करके इसने ब्रेकआउट दिया। अब आपके देखोगे तो यहाँ पे पिछले मई से अब तक इसने जो रैली दिया है 8 से लेके यहाँ पे 30 के आसपास परफेक्टली 22 पॉइंट्स का हमें मूव देखने को मिला है यहाँ पे। तो अगर काउंट करते हो तो करीबन 300 पॉइंट के आसपास। इसका एक बार काउंट देख लेते हैं कितना परसेंटेज आता है। प्राइस रेंज जो यहाँ से इसने ऑलमोस्ट 225% का अप मूव दिया हुआ है। हमें यहाँ पे कैसे ट्रेड करना है, क्योंकि अगर आप देखोगे तो ऐसे चार्ट देखेंगे तो हमें यहाँ से काफ़ी अच्छा सा ऊपर की साइड देखने को मिल रहा है जो है 107 पर। क्या हम ऐसा ट्रेड कर सकते हैं? नहीं, क्योंकि हमारे लिए जो आएगा वो ये कैंडल जो है उसका लो है 30.35, फिर है नेक्स्ट है 38। तो हमारे लिए ट्रेड यहाँ पे बनेगा जब हम 31 के ऊपर सस्टेन करेंगे तो हमारा नेक्स्ट टारगेट 38 होगा, तो, तो हम बाय करेंगे। इस जोन में हम क्या करेंगे, वीकली चार्ट में जाएंगे। तो वीकली चार्ट में हमें क्या देखना है, ये जो जोन है यानी 27, अगर मार्ग ये suzlon नीचे एक डिप देता है और ये 27 से लेके 26 को होल्ड कर जाता है तो एक छोटा सा रिस्क लेके हम बाय करेंगे। हमारा जो स्टॉप लॉस होगा वो 23.50 रहेगा, हमारा टारगेट ऊपर में 32 एंड 38 टारगेट रहेगा। तो suzlon को अगर बाय करना है तो बहुत ही छोटी क्वांटिटी में बाय करना है कि अगर आपका स्टॉप लॉस भी हिट होता है तो आपको कोई प्रॉब्लम ना होना चाहिए, तो उस हिसाब से आप बाय करना। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। अच्छा लगा है तो दोस्तों लाइक एंड शेयर जरूर करना। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं नए वीडियो में। Take care, bye bye.